madhyapradesh में सुरम्य विंध्याचल पहाड़ी के बीच स्थित dharmarajeshwara mandir अपनी वास्तुकला की तरह एक कहानी का खुलासा करता है। लेटेराइट चट्टान की जटिल नक्काशी से बना यह मंदिर प्राचीन शिल्प कौशल और समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के प्रमाण के रूप में खड़ा है। हालाँकि मंदिर के निर्माण का निश्चित सबूत अभी भी अस्पष्ट है। इतिहासकार आमतौर पर मंदिर का निर्माण आठवीं शताब्दी ईस्वी में बताते हैं। राष्ट्रकूट राजाओं से संबंधित यह मंदिर रॉक कट स्थापत्य शैली पर उनकी महारत को दर्शाता है। हालाँकि कुछ दिलचस्प स्थानीय पौराणिक कथाएँ एक अलग कहानी बुनती है। एक लोकप्रिय मान्यता मंदिर को महाकाव्य महाभारत से जोड़ती है। ऐसा कहा जाता है कि अपने तेरह साल के वनवास के दौरान पांडव भाइयों ने मंदिर का निर्माण किया था और धर्मराजेश्वर नाम युधिष्ठिर से लिया गया है, जिन्हें धर्मराज के नाम से भी जाना जाता है। हालाँकि यह कहानी रहस्य की परत जोड़ती है, लेकिन ठोस सबूत की कमी है। दिलचस्प बात यह है कि मंदिर परिसर धार्मिक प्रभावों के संगम का संकेत देता है। मुख्य मंदिर के पार्श्व में विभिन्न मुद्राओं में बुद्ध की मूर्तियों से सजी बौद्ध गुफाएँ हैं। यह विभिन्न धर्मों के बीच सह अस्तित्व और पारस्परिक सम्मान की अवधि का सुझाव देता है। मंदिर का निर्माण अपने आप में एक वास्तुशिल्प पहेली है। जमीन से ऊपर तक पारंपरिक संरचनाओं के विपरीत धर्मराजेश्वर के शानदार शिखर को पहले तराशा गया, उसके बाद गर्भगृह और अंत में नींव बनाई गई। यह अपरंपरागत दृष्टिकोण इंजीनियरों और पुरातत्वविदों को समान रूप से आश्चर्यचकित करता है। गर्भगृह में एक अनोखी मूर्ति है हरिहर, जो भगवान विष्णु और भगवान शिव का संयुक्त रूप है। यह सामंजस्यपूर्ण मिश्रण दो देवताओं के अंतर संबंध का प्रतीक है, जो मंदिर की समावेशिता और सहिष्णुता को उजागर करता है। आज dharmarajeshwara mandir तीर्थ यात्रा का एक जीवंत केंद्र बना हुआ है, जो देश भर से भक्तों को आकर्षित करता है। वार्षिक महाशिवरात्रि उत्सव में तीर्थयात्रियों की भारी भीड़ देखी जाती है, जो सभी इष्ट देव से आशीर्वाद लेने के लिए उत्सुक होते हैं। मंदिर परिसर में मुख्य मंदिर के अलावा और भी खजाना है। रास्ते में विभिन्न देवी देवताओं को समर्पित सात छोटे मंदिर की एक श्रृंखला है, जिनमें से प्रत्येक मंदिर आध्यात्मिक माहौल को बढ़ाता है। मंदिर के आसपास की हरी भरी पहाड़ियाँ एक शांत वातावरण प्रदान करती है। हरी भरी हरियाली और शांत रास्ते रोजमर्रा की जिंदगी की हलचल से भरा राहत प्रदान करते हैं, जिससे यह मंदिर आध्यात्मिक साधकों और प्राकृतिक प्रेमियों दोनों के लिए स्वर्ग बन जाता है।